को लोकतंत्र का पाठ पढ़ाने वाले, ज्ञान देने वाले कनाडाई प्रधानमंत्री की कनाडाई कोर्ट ने पोल खोलकर रख दिया है। जानेंगे कैसे कोर्ट का डंडा पड़ा है कनाडा के पीएम के ऊपर। तो वहीं दूसरी तरफ चाइना ने अब क्यों कहना शुरू कर दिया कि मालदीव में हम जहाज भेज रहे हैं। भारत ने जहाज को घुसने नहीं दिया था श्रीलंका में, और भारत को लेकर भला बुरा कहना क्यों ग्लोबल टाइम्स को बहुत भारी पड़ा है। जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है, जानने को आपको बहुत कुछ मिलेगा। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। भारत को लोकतंत्र और दिल्ली में किसानों के प्रदर्शन पर ज्ञान देने वाले कनाडाई प्रधानमंत्री की हिपोक्रेसी की कनाडाई कोर्ट ने पोल खोलकर रख दी है। ओटावा की एक संघीय अदालत ने फ्रीडम कॉन्वॉय द्वारा कोविड 19 टीकाकरण का विरोध करने के लिए फरवरी 2022 में कनाडा में भारी विरोध प्रदर्शन किया था और उस विरोध प्रदर्शन को कुचलने के लिए प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ने कनाडा में आपातकाल लगा दिया था और अब कनाडा के फेडरल कोर्ट ने उनके इस फैसले को असंवैधानिक करार दिया है। प्रदर्शनकारियों के खिलाफ राष्ट्रीय आपातकाल लगाने के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो की सरकार के फैसले को कनाडा के फेडरल कोर्ट ने अवैध करार दिया, जिसके बाद सवाल ये उठ रहे हैं कि ये पश्चिमी देश के नेता भारत जैसे विशालकाय लोकतांत्रिक देशों को ज्ञान देने में सबसे आगे रहते हैं, लेकिन जब बात खुद पर आती है तो ये आसानी से संविधान की धज्जियां उड़ा देते हैं। सवाल अमेरिका में भी उठ रहे हैं, जो बार-बार भारत को लोकतंत्र का पाठ पढ़ाने की कोशिश करता है, लेकिन कनाडाई फेडरल कोर्ट के फैसले आए हुए कई घंटों तक बीत चुका है, लेकिन व्हाइट हाउस ने जस्टिन ट्रूडो को एक शब्द का भी ज्ञान नहीं दिया है। इसलिए एक्सपर्ट का कहना है कि कनाडा जैसे देश लोकतंत्र का ढोंग करते हैं, लेकिन जब खुद पर बात आती है तो ये सबसे पहले संविधान को पैरों से ठोकर मारते हैं। स्क्रीन पर देख सकते हैं ब्रह्म चिलानी, जो कि डिफेंस के एक्सपर्ट माने जाते हैं, इन्होंने भी इसी बात को कहा है। जब ये प्रदर्शन हो रहे थे तब प्रदर्शनकारियों के बैंक अकाउंट तक फ्रीज किए जा रहे थे। मंगलवार को दिए गए एक फैसले में कनाडाई फेडरल कोर्ट के न्यायाधीश रिचर्ड जी मोसले ने कहा कि मैंने निष्कर्ष निकाला है, जिन बाधाओं पर विचार किया जाना आवश्यक था उन पर आपातकाल जारी करने का फैसला तर्क संगतता, औचित्य, पारदर्शिता और समझदारी की पहचान नहीं करता है, प्रासंगिक, तथ्यात्मक और कानूनी संबंध में उचित नहीं था। आपको बता दें, 14 फरवरी 2022 को जैसे ही ट्रक ड्राइवर्स का आंदोलन 18वें दिन में प्रवेश कर गया, जस्टिन ट्रूडो की सरकार ने आपातकालीन अधिनियम लागू कर दिया, जो कनाडा में पहले कभी नहीं था। जस्टिन ट्रूडो के इस फैसले को खालिस्तान समर्थक कनाडाई सिख नेता जगमीत सिंह के नेतृत्व वाली न्यू डेमोक्रेटिक पार्टी के समर्थन से हाउस ऑफ कॉमन्स में इसकी पुष्टि की गई थी, लेकिन सीनेट में मतदान से पहले इसे नौ दिन बाद रद्द कर दिया गया था। हालांकि इतने दिनों में जस्टिन ट्रूडो की सरकार ने ट्रक ड्राइवर्स के प्रदर्शन को इस कानून के तहत कुचल दिया था। ट्रक ड्राइवरों के प्रदर्शन को सरकार के आदेश पर पुलिस ने चारों तरफ से घेर लिया और तमाम सामानों की सप्लाई रोक दी थी। लेकिन हैरानी की बात यह है कि पड़ोसी देश में शांतिपूर्ण प्रदर्शन को कुचल दिया गया, लेकिन व्हाइट हाउस की तरफ से कोई प्रतिक्रिया नहीं दी गई। न्यायमूर्ति मोसले ने फैसले में लिखा कि मैं यह निष्कर्ष निकालता हूं कि आपातकालीन अधिनियम को लागू करने को उचित ठहराने वाला कोई राष्ट्रीय आपातकाल नहीं था और ऐसा करने का फैसला अनुचित और अधिकारों के खिलाफ था। वहीं कनाडा के उप प्रधानमंत्री क्रिस्टिया फ्रीलैंड ने संवाददाताओं से कहा कि सरकार ने फेडरल कोर्ट के फैसले को ऊपरी अदालत में चुनौती देने का फैसला किया है। उन्होंने कहा कि हमें विश्वास है कि हम उस समय कुछ और आवश्यक कानूनी कदम उठा सकते हैं। उन्होंने कहा कि मेरा विश्वास आज भी कायम है। आपातकाल के आह्वान को नागरिक स्वतंत्रता समूहों, कैनेडियन सिविल लिबर्टीज एसोसिएशन और कैनेडियन कॉन्स्टिट्यूशन फाउंडेशन और विरोध प्रदर्शन में भाग लेने वाले दो प्रतिभागियों द्वारा चुनौती दी गई, जिनके बैंक खाते फ्रीज कर दिए गए थे। खैर, कनाडा के पीएम पहले से ही लोकप्रियता खो रहे हैं। अब और लगातार ये जो लोकप्रियता खोने का क्रम बढ़ रहा है, ये क्रम कुछ ठीक होता हुआ नहीं दिख रहा है। खैर, जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ मालदीव ने स्पष्टीकरण दिया है कि चाइना का जो ये जहाज आ रहा है ना, ये जहाज एक इमरजेंसी कॉल के तहत आ रहा है, जिसे पोर्ट कॉल कह रहे हैं, उसके तहत आ रहा है। ये कोई रिसर्च विसर्च करने के लिए नहीं आ रहा है। हालांकि इस मामले में जो भारत के डिफेंस एक्सपर्ट हैं ब्रह्म चिलानी, उन्होंने बहुत अच्छी बात कही है। उन्होंने कहा कि जिस तरीके से चाइना बहुत तेजी से हिंद महासागर क्षेत्र के बारे में नॉलेज रखना चाह रहा है और भारत के आसपास के हिस्सों की जानकारी लेना चाह रहा है, और मालदीव में जो प्रो चाइना प्रेसिडेंट हैं उसकी वजह से ये सब कुछ संभव हो रहा है। 2019 का भारत के साथ हाइड्रोग्राफिक सर्वे एग्रीमेंट कैंसिल करके यहाँ पर चाइना के शिप को आने की अनुमति देना और फिर ये कहना कि ये ऐसा कुछ नहीं है, ये फिलहाल मालदीव और मुइजू का नया प्रोवोकेशन है जो भारत का मजाक उड़ाने के लिए है। और ये बात भी समझ में आ जाएगी कि इसका असर होगा। खैर, अब इसी बात पर ग्लोबल टाइम्स ने एक लंबा चौड़ा आर्टिकल छाप दिया। इस आर्टिकल में आप देख सकते हैं, ग्लोबल टाइम्स ने कहा कि भारत का माइंडसेट ठीक नहीं है। हमारा चाइनीज वेसल्स पहले जाने वाला था कोलंबो, लेकिन श्रीलंका के गवर्नमेंट के ऊपर इतना ज़्यादा प्रेशर बनाया भारत ने कि कोलंबो ने हमें मना कर दिया। और कोलंबो के मना करने के बाद अब हम जब यहाँ जा रहे हैं तो भारत को ऐसा लगता है और भारत की कुछ मीडिया को लगता है कि हम मिलिट्री पर्पस से यहाँ जा रहे हैं, जबकि हमारा ऐसा कोई इरादा नहीं है। हर कुछ ऐसा नहीं होता है। भारत ये कह रहा है कि हमारी नेवी ध्यान दिए हुए है, क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। भारत की मीडिया इसे जासूसी जहाज कहती है, लेकिन इस समय तो हाइप हो गया है। भारत इसे मिलिट्री पर्पस के लिए कह रहा है। ऐसा इसलिए कह रहा है क्योंकि मालदीव के राष्ट्रपति मोहम्मद मुइजू पहले सबसे पहले चाइना आए और भारत नहीं गए, इसलिए इसे कहा जा रहा है कि ये भारत विरोधी हैं। वैसे भारत के साथ इन्होंने हाइड्रोग्राफिक एग्रीमेंट कैंसिल कर दिया, इसलिए भी इन्हें ऐसा लगता है। और ये सब कुछ जो है ना, भारत का आक्रामक रवैया है, ये और कुछ नहीं है। मालदीव और चाइना और भी ज़्यादा आगे बढ़ेंगे, मालदीव और चाइना के बीच में और भी ज़्यादा संपर्क आगे बढ़ेंगे। खैर, यहाँ पर पूरे आर्टिकल में एक चीज़ देखने को मिला कि यहाँ चाइना ने ये कहा कि श्रीलंका ने रिजेक्ट कर दिया भारत के दबाव में। साथ ही इन्होंने कहा इंडिया का ओशियन नहीं है, इसलिए भारत को अपने माइंडसेट से निकलना चाहिए। खैर, ये वैसी ही कुछ भाषा है जैसे मुइजू कह रहे हैं। जो यहाँ पर सोशल मीडिया के यूजर्स थे उन्होंने धोना शुरू कर दिया कि अगर ऐसी ही बात है तो फिर दक्षिण चीन सागर के लिए भी यही लागू होता है और फिर ताइवान के लिए भी यही लागू होता है। जब ताइवान में हम ऐसा कुछ करेंगे तब तुम हमें ये मत कहना। खैर, अब इसी में से कुछ यूजर्स ने ये कहा कि परिणाम तो तुम्हें देखने को मिलेंगे जरूर, लेकिन ये परिणाम तुम्हें अब चुनाव के बाद देखने को जरूर मिलेंगे। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगली वीडियो में नई खबर के साथ।